हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में सबसे पहले तो एक अमेजिंग मोटिवेशन के साथ कि NTSE exam में हम होंगे कामयाब के साथ इस सेशन में हम NTSE chemistry का एक और न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं and that is atomic structure. देखो ऐसा है कि प्रीवियस सेशंस में हमने chemistry के फर्स्ट टू चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया है। अपना फर्स्ट चैप्टर था मैटर एंड इट्स क्लासिफिकेशन और सेकंड चैप्टर था is matter around us pure. तो अब बारी आती है थर्ड चैप्टर की, और ये थर्ड चैप्टर कौन सा है भाई? ये है atomic structure. तो बेसिकली आज के इस सेशन में हमें ये देखना है कि इस न्यू चैप्टर के अंडर हमें कौन-कौन से नए टॉपिक्स डिस्कस करने हैं, समझने हैं, पढ़ने हैं। सो आई होप कि आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी को एकदम क्लियर है। तो अब एक काम करते हैं ना, जल्दी से सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम अपने न्यू चैप्टर atomic structure का introduction देखेंगे। ठीक है, चलो तो आज के इस सेशन को हम एकदम प्रॉपरली स्टार्ट कर ही देते हैं। अब इस चैप्टर की जो शुरुआत है वो कहाँ से होने वाली है? वो होने वाली है कुछ अमेजिंग डिस्कवरीज के साथ। अब आप बोलोगे कि मैम किस चीज़ की डिस्कवरी? तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, फिर हम पढ़ेंगे डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन, और इसके बाद में हम पढ़ेंगे डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन। अब आपका सवाल होगा कि मैम ये इलेक्ट्रॉन क्या है, प्रोटॉन क्या है, न्यूट्रॉन क्या है? देखो मैं आपको बताती हूँ कि हमने NTSE chemistry में अभी जो फर्स्ट टू चैप्टर्स पढ़े हैं, उन दोनों ही चैप्टर्स को, chemistry के दोनों ही चैप्टर्स को पढ़ करके हमें ये समझ में आया है कि हमारे आसपास क्या है। हमारे आसपास मैटर ही मैटर है। क्या है हमारे आसपास? मैटर ही मैटर है। फॉर एग्जाम्पल मैं इस पेन की बात करती हूँ, ये पेन क्या है? ये भी तो एक मैटर ही है ना। अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़रा मुझे ये बताओ कि ये जो मैटर है, ये जो पेन है, ये किस चीज़ का बना है, तो आप क्या जवाब दोगे? तो आप बोलोगे कि मैम ये मैटर बना होगा किसी चीज़ से, लेकिन वो चीज़ क्या है हमें नहीं पता। चलो एक काम करते हैं, मैं आपका काम आसान कर देती हूँ। क्या आसान?
ये जो पेन है मेरे पास, ये जो मैटर है मेरे पास, इस मैटर को मैं तोड़ती हूँ। जैसे कि ये पेन है, इसको मैंने दम लगा करके तोड़ दिया, तो तोड़ने के बाद क्या होगा? तो आप बोलोगे कि मैम ये कैसा बच्चों जैसा सवाल है, हमको पता है कि अगर आप इस मैटर को, इस पेन को तोड़ोगी तो इसके दो हिस्से हो जाएंगे, दो पीसेस मिल जाएंगे। बिल्कुल सही बात है। अब एक काम करते हैं, इन दोनों पीसेस को भी हम फर्दर और तोड़ते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम ये तो आप पेन के पीछे ही पड़ गई हो, अच्छा खासा पेन, आप उसको क्यों तोड़ना चाहती हो? मैं इसलिए तोड़ना चाहती हूँ क्योंकि मैं ये पता करना चाह रही हूँ कि अगर मेरे पास एक मैटर है और उस मैटर को मैं तोड़ती हूँ तो तोड़ते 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 मुझे मिलेगा क्या, एंड रिजल्ट क्या होगा। तो इसके लिए मेरे पास जो पेन है ये एक मैटर है और मैं इसको तोड़ रही हूँ। पहले जब मैंने इसको तोड़ा तो ये दो पीसेस में डिवाइड हो गया। फिर जब इन दो पीसेस को भी फर्दर मैंने और तोड़ा तो क्या हुआ, और छोटे-छोटे पीसेस मुझे मिलते गए। अब ये जो छोटे-छोटे पीसेस मिल रहे हैं इनको मैं और डिवाइड कर रही हूं तो मुझे इवन स्मॉलर पीसेस मिलेंगे। लेकिन जो तोड़ने की प्रोसेस है वो अभी तक मैंने रोकी नहीं है। अभी भी मैं क्या कर रही हूं, मैं लगातार तोड़ती जा रही हूं, तोड़ती जा रही हूं। एक ऐसी सिचुएशन आ जाएगी जहां पर आकर के ये जो मेरा पेन है ना, इसका पाउडर बन जाएगा। अरे यार ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं इस पेन को तोड़ती जाऊंगी मुझे इसके छोटे-छोटे पीसेस मिलेंगे, उन पीसेस को भी अगर मैं तोड़ती जाऊंगी तो अल्टीमेटली मुझे इस पेन का पाउडर मिल जाएगा। मिलेगा कि नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। वो जो पाउडर मिलेगा ना मुझे, उस पाउडर में भी क्या होंगे, छोटे-छोटे से पार्टिकल्स होंगे। क्या होंगे? पार्टिकल्स होंगे। अगर उन पार्टिकल्स को भी मैं क्या करूं, तोड़ती जाऊं तोड़ती जाऊं, तो अल्टीमेटली इस आप बोल सकते हो कि कंटिन्यूअस डिवीजन के बाद में मेरे पास एक ऐसी स्टेज आएगी जहां पर मुझे कुछ ऐसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स मिलेंगे जिनको तोड़ना फर्दर और पॉसिबल होगा ही नहीं। ये जो पेन है ये आपको इतना बड़ा अभी दिखाई दे रहा है, तो अगर मैं आपसे बोलूं कि क्या ये टूट सकता है, क्या ये डिवाइड हो सकता है छोटे पीसेस में, तो आप बोलोगे कि हाँ मैम बिल्कुल हो सकता है। तो मैंने डिवीजन का, मैंने डिवीजन शुरू कर दिया और ये डिवीजन मैं रोक ही नहीं रही हूँ, मैं लगातार क्या कर रही हूँ, इस पेन को तोड़ती जा रही हूँ, तोड़ती जा रही हूँ। अल्टीमेटली क्या हुआ, मैं इस डिवीजन के एक ऐसी स्टेज में पहुंच गई जहां पर जाकर के मुझे इतने छोटे पार्टिकल्स मिले हैं कि अब वो पार्टिकल्स फर्दर और डिवाइड हो ही नहीं सकते। एग्जैक्टली। और ये जो सबसे छोटे पार्टिकल्स मिले, इन पार्टिकल्स का ही आप बोल सकते हो कि नाम क्या रखा गया, एटम्स। देखो ऐसा है कि इस वाले चैप्टर के बाद में हम atoms and molecules वाला चैप्टर भी पढ़ेंगे, वहां पे इस चीज को मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। लेकिन हाँ, इस चैप्टर को समझने के लिए जो मैं अभी आपको चीज समझा रही हूँ आप इसको प्लीज थोड़ा सा ध्यान से सुनना, ठीक है। तो ये जो मेरे पास स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स आ गए, इन स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स का ही आगे जाकर के नाम किसने, मतलब नाम क्या रखा गया, एटम्स रखा गया।
और ये बात आज की नहीं है, ये बात कल की नहीं है, दस साल पुरानी नहीं है। जो हमारे एंशियंट फिलोसोफर्स थे, देखो ऐसा है कि जो बहुत पहले के ज़माने के साइंटिस्ट हुआ करते थे ना, उनको साइंटिस्ट नहीं बोलते थे, उनको फिलोसोफर्स बोलते थे। क्यों? क्योंकि वो फिलोसफीज देते थे कि ऐसा होता होगा, ऐसा हुआ होगा, लाइक that. तो जो हमारे एंशियंट फिलोसोफर्स थे ना, उन्होंने ये बात बोली कि भाई ये जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स, भाई मैटर को अगर आप डिवाइड करते जाओगे तो डिवीजन के आप एक ऐसी स्टेज में पहुंच जाओगे जहां पे फर्दर और डिवीजन पॉसिबल नहीं होगा। तो उस स्टेज में आपको जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स मिलेंगे वही स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स क्या कहलाएंगे, एटम्स कहलाएंगे। अब जो हमारे एंशियंट फिलोसोफर्स थे उनमें से कुछ फिलोसोफर्स का कहना यह था कि ये जो एटम्स है ना ये इंडिविजिबल होते हैं। इसका मतलब क्या कि एटम्स ही सबसे छोटी इकाई है, सबसे छोटी यूनिट है। एक एटम क्या है, सबसे छोटी यूनिट है किसी भी मैटर की। एक मैटर जो है वो बना होता है, हाँ जो मैंने आपको शुरुआत में सवाल पूछा था कि जरा मुझे ये बताओ कि ये आ, पेन, ये मैटर किसका बना हुआ है, तो अब आपके पास जवाब होना चाहिए कि भाई ये जो मैटर है ना, ये जो मैटर है ये बना होता है किससे, पार्टिकल्स से। और जो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, बेसिकली एटम्स बोलते हैं। तो मैं आपको क्या समझा रही हूँ कि जो हमारे एंशिएंट फिलोसोफर्स थे ना, उनका ये कहना था कि ये जो एटम्स होते हैं, माना कि ये क्या है, स्मॉलेस्ट आप बोल सकते हो कि पार्टिकल है, लेकिन ये जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल हैं इनको आप फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते हो। इसलिए तो मैंने आपको समझाया कि किसी भी मैटर की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है, किसी भी मैटर की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या होती है, एटम। भाई ये पूरी कहानी मेरी नहीं है, मैं आपको सुना रही हूं। ये जो पूरी कहानी है ना, ये हमारे एंशिएंट फिलोसोफर्स की है। वो ऐसी ऐसी फिलोसफीज देते जा रहे थे कि मैटर को डिवाइड करते जाओगे तो एक ऐसी स्टेज आएगी जहां पे जाकर के फर्दर डिवीजन पॉसिबल नहीं होगा। तो उस स्टेज पे जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स मिलेंगे उन्हीं को क्या नाम, उन्हीं का क्या नाम रखा गया, एटम्स नाम रखा गया। फिर बोला कि भाई जो एक एटम है ना वो मैटर की स्मॉलेस्ट यूनिट है, यानी कि एटम से छोटा कुछ नहीं होता। अरे अगर मैंने बोल दिया कि ये चीज सबसे छोटी, इसका मतलब क्या कि उससे छोटा कुछ नहीं, तो हमारे जो एंशिएंट फिलोसोफर्स थे उन्होंने यही बोला कि एक मैटर की जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या है, एक एटम है। ये बात सही है कि एटम्स, बहुत सारे एटम्स मिलके क्या करते हैं, एक मैटर को बनाते हैं। तो अब आपका जवाब ये होना चाहिए कि मैम आपने जो हमसे सवाल पूछा था ना कि ये पेन किसका बना है, ये मैटर किसका बना है, तो इसका जवाब है एटम्स। ये मैटर किसका बना होता है, एटम्स का बना होता है। तो एंशिएंट फिलोसोफर्स ने बोला कि मैटर की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, तो एटम है, यानी कि एटम से छोटा और कुछ नहीं। लेकिन वही वाली बात है ना, ये बहुत पुराने जमाने की बात है। फिर इसके बाद में क्या हुआ, टेक्नोलॉजीज आ गई, एडवांसमेंट हो गया, तरह तरह की चीज़ें आने लगी, है ना, इंस्ट्रूमेंट्स आने लग गए। तो फिर इसके बाद में आप बोल सकते हो कि जो आ, कहानी है वो थोड़ी और आगे बढ़ी। आगे बढ़ने के बाद साइंटिस्ट वगैरह आ गए, तो उन्होंने बताया कि ना भाई ना, माना कि एटम्स क्या करते हैं, मैटर को बनाते हैं। देखो जो हमारे एंशिएंट फिलोसोफर्स थे उनकी बहुत सारी बातें देखो सही भी होती थी, ऐसा नहीं है कि बस हवा में तीर छोड़ दिया, ठीक है। तो फिर इसके बाद में आगे जाकर के जो नए साइंटिस्ट आए उन्होंने बोला कि जो फिलॉसफी की गई थी कि मैटर बना होता है एटम्स से, इसमें कुछ गलत बात नहीं है। डेफिनेटली एटम्स ही क्या करते हैं, मैटर को मिलकर के बनाते हैं, यानी कि ये जो मैटर है ये भी किससे बना होगा, बहुत सारे एटम से ही बना होगा। जितने भी आपके पास आपको मैटर दिखाई देता है वो मैटर क्या है, सभी के सभी एटम्स से ही बना हुआ है, ये बात सही है। लेकिन एटम सबसे छोटा नहीं है, क्यों? क्योंकि एटम के अंदर भी कुछ पार्टिकल्स पाए जाते हैं। अरे एटम के अंदर भी कुछ पार्टिकल्स पाए जाते हैं। अब अगर मैं ये बोल रही हूं कि एटम के अंदर भी कुछ पार्टिकल्स हैं तो डेफिनेटली वो जो पार्टिकल्स हैं, अरे वो एटम से ही तो छोटे होंगे। एटम के अंदर कुछ है तो जो भी होगा वो एटम से छोटा ही होगा। तो ये बात सही थी कि एटम्स ही क्या करते हैं, मिल करके मैटर को बनाते हैं, लेकिन एटम के अंदर भी कुछ है जो एटम से भी छोटा है। अब ये कुछ क्या है, तो बेसिकली एटम के अंदर तीन टाइप के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं। आई रिपीट, एक एटम के अंदर तीन टाइप के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, electrons, protons एंड न्यूट्रॉन्स। तो इस चैप्टर का नाम क्या है, atomic structure. इसका मतलब क्या कि हमें एटम का स्ट्रक्चर समझना होगा। तो एटम का स्ट्रक्चर आप तभी समझ पाओगे जब आपको पता होगा कि एटम के अंदर होता क्या है। तो एटम के अंदर रिपीट आफ्टर मी तीन टाइप के सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, electrons, protons एंड न्यूट्रॉन्स। आई बात समझ में? तो अब मुद्दा यह है कि मैम ये इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कहां से हो गई? कोई बात नहीं, वही तो हमें समझना है। तो हमारा जो नेक्स्ट सेशन होगा ना, उसमें हम इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी को समझेंगे, फिर इसके बाद में हम प्रोटॉन की डिस्कवरी देखेंगे, फिर हम न्यूट्रॉन की भी डिस्कवरी देखेंगे। फिर इसके बाद में देखो आ, हर उसमें ना एक आप बोल सकते हो कि हर दो तीन साल में ना एक ट्रेंड आता है। जैसे कि एक ट्रेंड आया था जब मैं जो है ना अपने इलेवन ट्वेल्थ में थी कि वो जो बेब्लेड होते थे ना, बेब्लेड लड़के बड़े खेलते थे उससे, उसका ट्रेंड आया था। तो हर लड़के के पास क्या होता था, एक बेब्लेड होता था, ठीक है। तो कुछ ऐसा ही, तो एक समय ऐसा आया था जहां पे आप बोल सकते हो कि डिस्चार्ज ट्यूब जो कि ऐसी दिखती है, देखो एक समय ऐसा आया था जिसमें कि कहाँ गई अपनी डिस्चार्ज ट्यूब? चलो आगे आएगी, दिखा दूंगी मैं आपको। एक समय ऐसा आया था जिसमें कि डिस्चार्ज ट्यूब बड़ी कॉमन होती थी और उस डिस्चार्ज ट्यूब में बड़े सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते थे। मतलब जितने भी साइंटिस्ट थे ना उस समय के, वो सभी के सभी साइंटिस्ट लगे रहते थे क्या डिस्चार्ज ट्यूब के साथ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के लिए। तो डिस्चार्ज ट्यूब के एक्सपेरिमेंट्स से ही आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की डिस्कवरी हुई, ठीक है। तो कैसे हुई, किसने करी, ये आपके लिए जानना जरूरी है। तो हमारा जो अगला सेशन होगा उसमें हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की, फिर हम बात करेंगे प्रोटॉन की डिस्कवरी की और फिर हम बात करेंगे न्यूट्रॉन की डिस्कवरी की। अब जब आपको ये समझ में आ जाएगा कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन की डिस्कवरी किसने करी, कैसे हुई, इसके बाद में आपको समझना ये होगा कि मैम एक एटम के अंदर ये तीनों ही टाइप के सब एटॉमिक पार्टिकल्स कैसे प्रेजेंट होते हैं। अरे भाई ये समझ में आ जाएगा ना कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन कहां से आ गया, किसने डिस्कवर किया, कैसे किया, ये समझ में अगर आ जाएगा तो फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हम एक स्टेप आगे जाकर के ये देखेंगे कि अब इस एक एटम में, एक एटम में electrons, protons एंड न्यूट्रॉन्स कैसे प्रेजेंट होते हैं, उनकी लोकेशन क्या होती है, क्या बस ऐसे ही रैंडमली पड़े रहते हैं या सिस्टमैटिकली ऑर्गेनाइज्ड मैनर में प्रेजेंट होते हैं। तो इसके लिए भी क्या हुआ, अलग-अलग एटॉमिक मॉडल दिए जाने लगे। हम पढ़ेंगे किसको, थॉम्सन के एटॉमिक मॉडल को। थॉम्सन का जो मॉडल है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। इन्होंने बोला, देखो इनके समय पे ना आप बोल सकते हो कि फॉरेन में आ, जो प्लम पुडिंग है वो बड़ी फेमस हुआ करती थी, प्लम पुडिंग बहुत फेमस हुआ करती थी इनके जमाने पे। तो थॉम्सन ने बोला कि जैसे कि प्लम पुडिंग होती है ना, वैसे ही एटम का भी स्ट्रक्चर होता है। इसका मतलब क्या कि जो प्लम पुडिंग है उसमें पुडिंग रहती है और बीच-बीच में ऐसे प्लम बिछे रहते हैं। कुछ इसी तरीके से एक एटम में, एक एटम में क्या होता है, पूरा पॉजिटिव चार्ज होता है और बीच-बीच में कहीं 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 electrons प्रेजेंट होते हैं। आई बात समझ में? एक प्लम पुडिंग में भाई थॉम्सन ने एटम के स्ट्रक्चर को प्लम पुडिंग से कंपेयर किया कि जैसे कि पुडिंग में क्या होते हैं, बीच-बीच में प्लम्स प्रेजेंट होते हैं, वैसे ही एक एटम में पॉजिटिव चार्ज के अंदर, पॉजिटिव चार्ज के अंदर बीच-बीच में कहीं-कहीं electrons प्रेजेंट होते हैं। या वाटरमेलन से भी कंपेयर किया था कि वाटरमेलन का जो रेड ईडेबल पोर्शन होता है, वाटरमेलन का, तरबूज का जो रेड ईडेबल पोर्शन होता है, उस रेड ईडेबल पोर्शन में जैसे सीड्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे बीज प्रेजेंट होते हैं, कुछ उसी तरीके से एक एटम में पॉजिटिव चार्ज होता है, एक एटम में बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज होता है और इसी पॉजिटिव चार्ज के क्लाउड में electrons डिस्ट्रीब्यूटेड मिलेंगे। तो जे जे थॉम्सन ने भरपूर कोशिश करी थी ये समझाने की कि भाई एक एटम का स्ट्रक्चर क्या होता है। कभी उन्होंने एटम के स्ट्रक्चर को तरबूज के साथ में कंपेयर किया, कभी उन्होंने एटम के स्ट्रक्चर को प्लम पुडिंग के साथ में कंपेयर किया। आई बात समझ में? तो कुछ इस तरीके से हम क्या करेंगे, जे जे थॉम्सन का जो एटॉमिक मॉडल है वो हम डिस्कस करेंगे। बट अनफॉर्चुनेटली ये जो मॉडल है, ऐसा नहीं है कि इसको लोगों ने अप्रिशिएट नहीं करा, किया था लेकिन वो सही नहीं था मॉडल, तो ऑब्वियसली बात है उसको जो है ना हटाना पड़ गया। फिर इसके बाद में हम आएंगे दूसरे एटॉमिक मॉडल के ऊपर, वो किसका था, रदरफोर्ड का था। इनका जो मॉडल था वो कई हद तक जो है ना काफी मतलब अच्छा था उनका मॉडल, लेकिन वही वाली बात है कि कुछ ड्रॉबैक्स आ गए, कुछ सवाल ऐसे थे जिनके जवाब रदरफोर्ड अपने एटॉमिक मॉडल से नहीं दे पाए। तो अनफॉर्चुनेटली इस मॉडल को भी अप्रिशिएट तो किया गया लेकिन फिर रिजेक्ट भी कर दिया गया। फिर फाइनली आए कौन, बोर, नील बोर। इन्होंने बोला कि मेरा जो भाई है ना रदरफोर्ड, इसने बिल्कुल सही बोला था। अरे नील बोर ने बोला कि मेरा जो भाई है रदरफोर्ड, उसने बिल्कुल सही बोला है, उसने जो एटॉमिक मॉडल दिया है वो काफी हद तक सही है, बस उसके एटॉमिक मॉडल में हमको थोड़े से क्या करने होंगे, मॉडिफिकेशंस करने होंगे। बाकी जो रदरफोर्ड ने बोला है अपने एटॉमिक मॉडल में वो बिल्कुल सारी बातें सही है, बस थोड़े से मॉडिफाई, मॉडिफिकेशन कर देंगे तो जो एटॉमिक मॉडल है वो एकदम परफेक्ट बन जाएगा। और एग्जैक्टली यही हुआ, नील बोर ने अपना एटॉमिक मॉडल दिया, उस एटॉमिक मॉडल में उन्होंने करा क्या, रदरफोर्ड के ही एटॉमिक मॉडल में थोड़े से मॉडिफिकेशंस वो लेकर के आ गए और बन गया क्या, एक परफेक्ट एटॉमिक मॉडल। ठीक है, तो वो भी हम पढ़ेंगे। फिर इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा, arrangement of electrons in an atom. फिर हम ये देखेंगे कि भाई एक एटम में electrons किस तरीके से अरेंज्ड होते हैं। देखो मैं आपको बताऊं, एटम में होता है बीच में एक न्यूक्लियस, जैसे कि सेल में होता है ना, सेल में क्या होता है, बीच में एक न्यूक्लियस होता है। सिमिलरली एटम में भी बीच में एक न्यूक्लियस होता है और उस न्यूक्लियस के अराउंड आप बोल सकते हो कि बहुत सारे शेल्स होते हैं और उन्हीं शेल्स में electrons पाए जाते हैं। तो बेसिकली ये जो electrons हैं वो शेल में किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, कोई पैटर्न होता है फिक्स्ड पैटर्न, या बस ऐसे ही रैंडमली कहीं भी प्रेजेंट होते हैं, किसी भी शेल में प्रेजेंट होते हैं electrons, वो हमें समझना होगा। फिर इसके बाद में हम बात करेंगे atomic number की। हर एक एलिमेंट को एक एक atomic number असाइन किया जाता है, ठीक है। हर एक एलिमेंट को आप बोल सकते हो कि एक एक atomic number असाइन किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जो कार्बन है, कार्बन एलिमेंट के पास एक नंबर है, कौन सा नंबर है, सिक्स नंबर है। तो ये जो atomic number, मतलब ये जो नंबर है, इसी को हम क्या बोलते हैं, atomic number. और ये atomic number कौन सा वाला, छह वाला, ये छह atomic number, six atomic number carbon के अलावा और किसी के पास नहीं होगा। जैसे कि हमने बोला ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का atomic number कितना है, आठ है।
अब जो उसके पास आठ है वो हमेशा उसी के पास रहेगा। ऐसा कभी नहीं होता है कि आज कार्बन और ऑक्सीजन की क्या हो गई है, दोस्ती हो गई है, तो दोनों ने सोचा कि एक काम करते हैं, हम अपने एटॉमिक नंबर्स एक्सचेंज कर लेते हैं। वो पॉसिबल नहीं होगा। ये atomic number क्या होता है वो हम समझेंगे। फिर इसके बाद में मास नंबर भी होता है। फिर हमारा टॉपिक आएगा कौन सा, आइसोटोप्स और आइसोबार्स वाला, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम अपने चैप्टर में इन सारे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। बीच बीच में छोटे छोटे टॉपिक्स और आते जाएंगे, जैसे कि एक आइसोटोन्स भी होते हैं, एक आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज भी होती हैं। तो NTSE एग्जाम में कई बार इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर भी क्वेश्चन आए हैं, isotones and iso electronic species, ठीक है। तो वो भी मैं आपको समझा दूंगी। तो कुल मिलाकर के हम इस पूरे चैप्टर में कुछ इस तरीके से प्रोसीड करेंगे। तो I hope कि अब आपको समझ में आया होगा कि इस सेशन के, मतलब इस चैप्टर में, atomic structure चैप्टर में हमको कौन कौन सी चीजें पढ़नी है। तो अब एक काम करते हैं, इस सेशन को हम यही करते हैं क्या खत्म। क्यों? जब ये सेशन खत्म होगा तभी तो नया सेशन आएगा और उस नए सेशन में हम क्या करेंगे, फर्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। कौन सा वाला टॉपिक? तो डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे कहाँ, अपने अगले सेशन में। लेकिन तब तक आप क्या करोगे, अरे विजिट करो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। कैसे करोगे? गूगल पे जाकर के टाइप करना magnet brains dot com. जैसे टाइप करके सर्च करोगे आपके सामने खुल जाएगी क्या, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। जैसे ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करोगे आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहां पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform, जहां पर आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज होंगे अवेलेबल। अब इसी पेज में आपको एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का ऑप्शन दिखाई देगा। इस ऑप्शन पे आप जैसे ही जाओगे तो आपको NTSE का ऑप्शन चमकता हुआ नजर आएगा। जैसे ही आप NTSE के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने NTSE के सारे सब्जेक्ट्स आपको दिखाई देने लग जाएंगे। फिजिक्स है, chemistry है, बायोलॉजी है, मैथ्स है, मैथ है और आप बोल सकते हो कि सोशल science भी है। हमें देखना है क्या, हमें देखना है सपोज chemistry. तो हम क्या करेंगे, NTSE chemistry के ऑप्शन पे जाएंगे और क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा जहां पे लिखा रहेगा NTSE chemistry by Vibhuti Khare. यहां पर आपको सबसे पहले कौन सा वीडियो मिलेगा, सिलेबस ओवरव्यू का। भाई, किसी भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि उस एग्जाम में सिलेबस क्या है, उस एग्जाम का सिलेबस क्या है। NTSE अगर आप दे रहे हो तो NTSE में science का सिलेबस क्या है, ये कैसे पता चलेगा? जब आप सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखोगे। तो जैसे ही आप इस वीडियो पे क्लिक करोगे आपके सामने सिलेबस ओवरव्यू का जो वीडियो है वो कुछ इस तरीके से खुल करके आ जाएगा। वीडियो को पूरा देखने के बाद में आपको रियलाइज हुआ है कि मैम हमको तो आज से क्या करना है, chemistry का फर्स्ट चैप्टर देखना है। तो कैसे देखोगे?
इस वीडियो के नीचे नेक्स्ट वीडियो का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने जो फर्स्ट चैप्टर है मैटर एंड क्लासिफिकेशन, उसका पहला लेक्चर खुल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से नेक्स्ट वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करते जाना और नए-नए वीडियोस देखते जाना। फायदा क्या होता है ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करने का कि यहाँ पर आपको, अ, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड मिलते हैं, प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी अवेलेबल, और यहाँ पे जो है ना आपको कोई भी अनोइंग एड्स वगैरह भी नहीं देखने पड़ते हैं। So do visit our official website, कौन सी वाली, यही वाली, magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.